तारिक चार एपरी आजनो दीनी महीमा सच्चिदानंद वाथ्ष्यायन हिंदी सहित्यना प्रतिष्टित सहित्यका सच्चिदानंद वाथ्ष्यायन एतले के अगने इनो जन्म इस्वीशन उग्रिसोने अग्यारमा अयोगतो जन्म दिवस मैं मरूंगा सुखी क्योंकि तुमने जो जीवन दिया था पिता कहला देखो तो जीवन के तत्व पांच चाहे जैसे पुंजबत हुए हो श्रेय तो तुमी को होगा तुमने जो जीवन दिया था उससे मैं निद्व कलब खेला हूँ खुले हाथों उसे मैंने वारा है धचिया उड़ाई है तुम बड़े दाता हो तुम्हारी देन मैंने नहीं सूम सी संजोई मैंने नहीं जोडा कुछ थोड़ा थी पांच ही थे तत्व मेरी गुजड़ी में मैंने नहीं माना तुमें लाल चाहे यह जीवन का वरदान तुम नहीं देते बार बार अरे मानव की योण परमसी योग है किन्त जब आए काल लूप विवर साथ लंब कर खुली पाई प्राणों की मन्जूशा जा मैं पांचों प्राण शून्य में विखर मैं भी दाता हूं विशर्ग महा प्राण है मैं मरूगा सुखी बाड़ पंथी संस्कूत फार्षी औने अंग्रेवी सिक्षन नों यह मने अभियास कर दिया दर्मिया भगत सी जेवा कांती कार ये ठड़ राष्ट्रिय चड़वर जोर पकड़ में हादी इटले अग्नेई पन आ प्रवुती मा सक्रिय बने बोंग बनावा सबब येमनी धर पकड़ थाई आ जेलवास दर्मियान येमना सर्जन मा वेग आदी येमनी अनेक भारताओ औने सुंदर नवलकथाओन मूर एजेल निवास दर्मियान ये प्रकाशन साथे येमने अग्ने जेव उपनाम भी तेमने सेनिक, आर्तिक, प्रतिक, नया, प्रतिक, नव भारत पैंस जेवा सामिकोनूं संबादन करियो होत। शेखर एक जीवनी अने नदी के द्वीप येमनी प्रक्ष्यात नवलकथाओ जो। कितनी नावों में कितनी बाग ने भारतिय गिनान पिटनों कुश्कार मने लो, तो तार सब्तक की येमने हिंदी कविताने एक नव सोरुपाद। दीन मान जवा साथ एकनों प्राणव करियो। नव भारत टाइम्स जवा प्रक्ष्यात सामिकना संपादक तरीके से ओपनाड़ी। इंदी साहित्याना इप्यास्मा साहित्यकार तरीके एमनी प्रतिवा बौंखी। उसके आधार पर ये कह सकता हूं कि इसको एक हद तक ही जरूरी समझता हूं कि जैसा मैं हूं लोगों को उसकी पहचान कराऊं। आखिर कवी हूं तो कुछ रचना भी करता हूं और चाहता हूं कि उस रचना के सहारे ही एक पहचान बने और मेरी जो भी मैं हूं उसकी पहचान उसी चौक्टे के भीतर बने ये तो मेरा उद्देश होता है। उसके बाहर भी पहचान बने तो जरूरी नहीं है कि मैं रचना से वैसी मांग करूँ समाज में एक मेरा रूप है, समाज में मैं चाह सकता हूँ कि लोग मुझको अम्मुक रूप में पहचाने या अगर उस पहचान में की गलती है तो उसका सुधार करना चाहूँ लेकिन ये ख्षेट तो रचना का ख्षेट नहीं है, रचना का जो ख्षेट है उसमें इस बात का महत्व इस रूप में नहीं है कि लोगों को मेरी पहचान हो लोगों को उस यथार्थ के पहचान हो जो कि मैंने और सिर्फ मैंने देखा है जिसका संप्रेशन मैं और केवल मैं कर सकता हूँ उसी में से मेरी भी एक पहचान प्रकट होगी जो कि दूसरे दर पहुंचना सरूरी हो जाएगा इसी रूप में मेरी तहचान हो और वो सही हो ये तो कभी के नाते मेरा लक्ष है नहीं तो मैं क्या हूँ कौन हूँ कब था ये था भी कि नहीं था इससे किसी को क्या मतलब है उसके सामने रचना जाती है रचईता कौन था इसका तो कोई महत्व नहीं रहता ऐसे बहुत से मुझे आज हसना चाहिए एक दिन मैं राह के किनारे मरा पड़ा पाया जाऊंगा तब मुड मुड कर सालिकार लोग पूछेंगे हमें पहले क्यों नहीं बताया गया कि इसमें जान है पर तब देर हो चुकी होगी तब मैं हसना सकूँगा इसी बात को लेकर मुझे आज हसना चाहिए इतिहास का काम इतने से बन जाएगा कि एक था जो था अब नहीं है पाया गया पर मैं जो जिया जो मैं जिया जो रोया हसा जो मैंने पाया जो किया उसका क्या होगा उसके लिए भी है एक नाम आया गया इस नाम को लेकर मुझे आज हसना चाहिए